हेलो गाईज, वेल्कुल टो में चैनल, कैसे हैं आप लोग, उमीद है बहुत ही अच्छी होंगी, आज हम बनानी जा रहे हैं आलू की कचोड़ियां, आप देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट बन के तियार हुई है, बिल्कुल खसता है यह, इसका आवाज आप सुन सकते ह हैं, बिल्कुल बढ़ियो और कंची बन के तियार हुई हैं, अंदर से बिल्कुल सॉक्ट मुलायम हैं, आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियो को बन के तियार हुई है, तो चलिए बिन आदे Safety व वीडियो को बनाना सुरू करते हैं, इसी बनाने के लिए हमें सब से पहले ले यह नए आलू है इसका यह चोड़ियों बहुत अच्छी बनती है अगर आप वास नहीं आलू नहीं ता पुराने आलू भी ले सकते हो इसके लाव हमें लिया है दो प्याज लहसन अधरक हरी मिर्च प्याज को छोटे टुकर में काट लेंगे लहसन अधरक को भी कुट लेंग तो टोरी फ्रेस भरी धनिया पत्ती भरी मिर्च तो चलिए फिए के फ्लेम को और करते हैं घईस की आने कर gerçekten करलिया है गडाई हमारी गारम नहीं इसमें डालेंगे सरसू क तेन करते हमारा गल्म होगए सबसे पहले अचिंशन थालते है प्याज प्याद को थोड़ा ब्लाउन करना है प्याद के बाहर का ब्लाउन होने लगा है इसने हम डालें अपने अग्डरा कॉल लेसन का फेष्ट प्याद अच्छी तरीके से ब्राउन हो चुका है अब इसमें डालेंगे हम थोड़े मसाले हल्दी पाउडर जीरा पाउडर धनिया पाउडर काली मिर्स पाउडर क्योंकि मसाले हमने सुखे डाले ही इसलिए जाएगा इसमें हलका पानी मसाले हमार बूल चुके इसमें दालेंगे हरी धनिया पत्ती आप अब आप मसाले हमारे पुरी तरी से ढून चुके है इसमें डालेंगे आलो आलो के साथ इसमें हम डाल लेंगे टिस्ट के कोड़े नमक अची तरी के से को में इसके लाएगे आलो मारे अची तरी की से मिक्स हो चुका है अब चलिए पहले कचोडियों के लिए हम अपना आटा तियार कर लेते हैं कचोडियों बनाने के लिए हमने लिए हैसा से पहले क्योंका आटा आटे में डालेंगे थोड़ा सा अजवाय इसमें जाएगा हमारा टेस्ट के कॉर्डिंग नमक हमें थोड़ा डालना है क्योंकि अलुम हमने अल्रेटी नमक डाल रखा है इसलिए नमक खलका डालना है पहले से मिला लेंगे अच्छी तरीके से कि पूरे में फैल जाए अब हम इसमें डालनेंगे मोयन इसमें जाएगा एक धक्कन और अधकन हमने इतना इसमें एक टेबल स्पूल और आधे टेबल स्पूल इतना मैंने कौंकि यह आलू का होता है तो आलू का यूण व्रजह से हमारा उतर है नहीं होती है इसलिए बहुत जादा इसमें जाहरे में मरें चैनल चैनला पर टाiri चांब आध़ अंधर से खश्त बना देता है क्योंकि आलो हमारा मॉल मुलाइम होता है इसलिए पचोर्यों को भी अंदर तर्च से मुलाइम कर देता है मॉयन हमने अच्छे तरीके से मिला लिया है धकन के हिसाब से मैंने इस में एक और आधे धकन डाला है और चमच के हिसाम से मैंने एक बड़े चमच और आधा चमच यानी कि डेड़ चमच टोटर इसमें मैंने मौइन डाला है इतने से इसका कलर आटे का चेंज हो गया है यह देखिए आठा माई तरीके से बंदने लगा यानी कि मौइन हमारा परफेक्ट पड़ांगो है अब हम इसमें हलकाल का पानी डाल के इसको गुंद लेते हैं आठा मुंद के हमने त्यार कर लिया है अब हमें लेना है आठे की एक छोटी लोई त्यार करेंगे आठे की लोई हमने त्यार कर ली है इसमें लगाना है सुखा आठा किसी भी कचोड़ी को भरने की टेक्निक सबसे उस पर ध्यान देना पड़ता है इसको हम कचोड़ी का सेब देंगे क्योंकि अच्छी तरीकिसे हम भड़ेंगे थो हमारी कचोड़ी नहीं फूटेंगी तो इस पर हमें ध्यान देना पड़ता है इसका सेफ हमें कटोरी के जैसा देंगे अब देख सकते हैं इसे कटोरी का सिफ्ट में मैंने दे दिया है इसमें डालेंगे हम अपने आलू इसको अच्छी तरीकी से दमा दमा के इसको बंद कर देना है इसमें फिर बापिस हम लगाँगे शुखा और इसको से पहले हमें राउंड से इस से करना है ता कि जो भी इसके अंदर हमने आलू फिल के आहिए या को भी कचोड़ करते हैं चिंड को यहा ज्यांचा झांता है एक जगाई खट्टा नहीं रहता है इसे हमारी कचोरी फूटे की भी नहीं और पूड़े में हमारा जो भी मेटरेन हम अंदर डालेंगे वह पूड़े में अच्छी तरीके से फ्याइब अब हम इसमें आटा नहीं लगाएंगे सुखा आटा स्विफम ने तभी लगाया था तो इसमें लुया बनानी थी हमें बेलनी नहीं है इसमें आटा नहीं बिलना है चकले को अच्छी तरीके साफ कर लेंगे इसका भी एक्ष्ट्र आटा है हमारा सुखा इसे जाड़ लेना है जब लगाएंगे थोड़ा ओल बेलन भी आए लगाना है और इस पर हलके हाथों स दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो अगर अभी ने आप तक लाइक कर देना श्री चैनल को अच्छी वीडियो में आपके लिए लेके आशक्या बहुत बड़ा सिफमें नहीं देना है अब बलकूल हलके हाथों समेश को बेना है इसी तरीके से हम अपने पूरे आटे को कचोरिय में बना लेंगे चलिए कैस को और करते हैं कराई हमने चड़ा लिए कराई गर्म होने देते हैं कराई है माली गर्म है इसमें डालते हैं आयल किसी भी कुकुण और आप बना सकते हो अब अब और अब गर्म होने देते हैं और हमारे गर्मे च्छोटा टुक्रा डाल के देखते हैं कि अब हमारा पुरी तरीके से गर्म है फ्लेम को मेरे भी फूल पर रखाता हूं फ्लेम को कम कर देती हूं हमारे के देखते हैं इसे में हम दूसरी को सवरी आल देते हैं देखिए फुली फुली मनी का चौड़िया त्यार हो रही है इस तरीके साथ आप उसको फिल करोगे तो कचौड़िया बिल्कुल भी नहीं फूटेंगी अप्राम से चंग जाएंगी आप देख सकते हैं बिल्कुल भी कचौड़िया फुली फुली बन नहीं है बिल्कुल भी यह फूटी नहीं है पचौड़िया हमारी बन नहीं इसको निकाल लेते हैं इसमें अपनी दूसरी कचौड़िया डाल देते हैं एक साथ दो दो कचौड़िया आराम से निकल जाएंगी आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया कचौड़िया बन के त्यार हुई है बिल्कुल फूली फूली बन के त्यार हुई है इस तरीके से अपने सारे आटे का बना के प्यार कर लेते हैं अब देख सकते हैं सारी पूरिया हमारी बिल्कुल बड़ी और खस्ता बनके तियार हो गई है तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसको लाइक कर देना मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आसी अच्छी वीडियो में आपके लिए और भी लेके आ सको तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में बाबाए